स्क्रीन थोड़ा टेढ़ी है। Good evening, good evening, good evening all. कैसे हैं भाई सब लोग? Good evening all, good evening, good evening Vaibhav Sharma ji, good evening. कैसे हैं भाई सब लोग? Good evening all, good evening, good evening Gulshan Kumar, Bhagya Jyoti, Sonali, Tejas, Gulshan Kumar, अच्छा दोबारा से साक्षी मिश्रा, अच्छा लोग चैट भी करते हो तुम लोग। हाँ मैम बिग फैन, या me too, diamond. Good evening all, good evening. कैसे हैं भाई सब लोग? Good evening, good evening, good evening one. Okay Rijul Thakur, भूत, अच्छा नाम भी तो ऐसे रखते हो ना तुम लोग अपने। Good evening all, good evening, good evening. जल्दी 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 आ जाओ यार। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ टाइम से, हाँ बिल्कुल मैम, बिल्कुल टाइम से है यार, ऑलवेज। हाँ ठीक है। और और भाई क्या किया अभी तक? हाँ हाँ क्या किया अभी तक? हाँ मैम बिग फैन, या मी टू। हाँ या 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 हाँ एनसीईआरटी लेके आए हो? याद है ना ये बुक, ये बुक याद है ना, इसको लेके आए हो साथ में? हाँ इसको इसको लेके आए हो? हाँ तुम्हारी इस जन्म की साथी। <laughs> हाँ इस जन्म की साथी तुम्हारी बुक, इसको लेके आए हो ना साथ में? चलो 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 जल्दी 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 आ जाओ सब लोग quickly. Yes ma'am, yes ma'am, क्या बात है हमारे बच्चे, हाँ बहुत ही बढ़िया, शाबाश। हाँ सो क्या बात है। अच्छा अपनी अपनी अटेंडेंस लगा दो फटाफट से सब लोग। कैसे लगाओगे? फटाफट से लाइक का बटन प्रेस कर दो एंड अपना अपना जो है वो अटेंडेंस यहाँ पे फटाफट से लगा दो। हाँ हम्म मैम, हाँ मैम जान वो है हमारी साथ ही रहती है। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ एनसीईआरटी है ना। सो, आपका जो रिलेशनशिप स्टेटस है ना वो हाँ कमिटेड होना चाहिए बिल्कुल, बट कमिटेड टू what? किसको कमिटेड होना चाहिए जरा लिख के बताओ। हाँ हाँ relationship status should be committed, हाँ बट कमिटेड टू what? कौन मेरा इंटेलिजेंट बच्चा इस बात का आंसर लिख देता है जरा देखें। हम्म हाँ क्या बात है दीपरा, शाबाश। आपका रिलेशनशिप होना, हाँ बिल्कुल committed to NCERT, hundred percent loyal. हाँ हंड्रेड परसेंट लॉयल। हाँ <laughs> क्या बात है, क्या कितने ही कितने ही बढ़िया बच्चे हैं हमारे। ओ हो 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 क्या बात है, क्या बात है भाई, बहुत ही बढ़िया। सो, इसी बात पे तालियां हो जाए हमारे स्मार्ट बच्चों के लिए। क्या बात है, वेरी गुड गुड, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। हाँ सो हाँ all committed to NCERT and very good job. So attendance लगा दो फटाफट से, लाइक का लाइक का बटन प्रेस कर दो यार। हाँ जल्दी से लाइक का बटन प्रेस कर दो एंड हम लोग बस शुरू करने वाले हैं। हाँ लाइक का बटन प्रेस हो, अरे 200 से ज़्यादा बच्चे देख रहे हैं, ऐसे कैसे? हाँ लाइक तो अभी तक उतने हैं ना। मैम आप कैसा हो? मैं अच्छा हूँ।
आप कैसी हैं? <laughs> मुझे लगता है ये, ये यही वहां पे कॉन्वर्स करने का तरीका होगा, नहीं? Anushka, Mayank Wakhande, Gauranga, silent dream and marble marvel, हाँ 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 ठीक है ठीक है, चलो शुरू करें फिर, है ना, ज्यादा टाइम नहीं लगाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा topic, that is your NCERT highlights. So welcome, welcome, welcome everybody. Those who are watching me for the first time, my name is Meenakshi Sharma and I am a master teacher here on Vedantu NEET Made EJEE. तो चलिए शुरू करें, शुरू करें सब लोग, शुरू करें, चलो आ जाओ शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले। और आपको मैंने कल ही कहा था कि आपसे मैं क्वेश्चंस पूछूंगी पहले, तो क्वेश्चंस के आंसर देने के लिए रेडी रहना। पहले क्वेश्चंस पूछेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे थोड़ी सी सेटिंग जो है मुझे करनी चाहिए, I think so, I this looks fine now. Yeah so guys, NCERT highlights, welcome to the session. और ये रही आपकी बुक, इस तरीके से आपकी बुक आपके सामने अवेलेबल होनी चाहिए एकदम। एंड अगर चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए सबसे पहले, और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कीजिए। वेदांतु का क्रैश कोर्स बेटा हर मंडे जो है वो नया बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर आपने मंडे को बैच शुरू कर लिया है तो बहुत अच्छा डिसीजन लिया है आपने, because यहाँ पे जो हमारी कोर टीम है वेदांतु के क्रैश कोर्स के लिए जो स्पेशली डिजाइन की गई है वो इस पे काम कर रही है। अगर नहीं किया है तो इस मंडे को कर लेना, because most काफ़ी सारे बच्चों ने कर लिया है। मेरे पास बच्चों के मैसेजेस भी आते हैं पर्सनली, ठीक है, काफ़ी सारे बच्चों ने कर लिया है। तो आपको ये 120 लाइव सेशंस में आपका बेटा पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट करवा देंगे। अगर इसका आपको डाउट है तो जैसे मार्च में आपका ये सेशन कंप्लीट हो जाएगा और इसमें हर एक चैप्टर के बाद आपको फुल मॉक टेस्ट जो हैं आपके वो मिलेंगे। डाउट ऐप की बात करें तो बेटा सुबह से लेकर शाम तक आपके हजारों जितने भी डाउट्स हैं वो सारे के सारे आपके पूरे होंगे, ठीक है। मॉक टेस्ट सबसे ज्यादा ही इंपॉर्टेंट बात होती है जो आपको देने चाहिए, तो इसका वो इंटीग्रल पार्ट है इस पर्टिकुलर क्रैश कोर्स का, ठीक है। तो 120 लाइव सेशंस में मान लीजिए कि कोई आपका सेशन जो है वो छूट भी जाता है तो आप अगले दिन उसको देख सकते हैं, तो कोई भी आपका सेशन मिस नहीं होगा, ठीक है। एंड ए I R के बच्चे तो बेटा आपको पता ही है वेदांतु के रिजल्ट्स, सो ये सारे बच्चे यहाँ से ही गए हैं। सो इसको लेने के लिए बेटा लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आपको इस पे ऑफ चाहिए आप कूपन कोड लगा सकते हैं M S NEET and you can apply the coupon code as well, ठीक है। तो आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। ये बेटा वाईटी का यूट्यूब का कोर्स है जो हमने लास्ट ईयर दिया था, तो अभी भी अवेलेबल है, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है, तो इसको जरा जाके जरूर देखना। ये सबके वन शॉट्स हैं, बट एक चीज मैं आपको बता देती हूँ, इसको तभी देखना अगर आपने पहले पढ़ा होगा तो, है ना। इसको ऐसे नहीं पहली बार पढ़ने मत चले जाना, पहली बार पढ़ने चले गए तो हो सकता है कि माथा पीटो अभी <laughs> क्या हो गया, ठीक है। Because इसमें शॉर्ट में अगर तुम सोचो अगर ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज को एक लेक्चर में कंप्लीट किया है तो फिर क्या ही हुआ होगा वहां पे, ठीक है। तो चलिए आज का सुविचार है हमारा 1924 इज द एज, ये आपके लिए स्पेशली एक्सक्लूसिवली फॉर यू, ठीक है। आलिया हंसी आ रही है? हाँ अनुजा स्टार्टेड मैम, हाँ ठीक है, सुन गया मुझे।
So introducing the NCERT highlight series guys, and we already have covered the one part in that. Session को शुरू करने से पहले यार कुछ क्वेश्चंस के आंसर दे दो। और क्वेश्चंस के आंसर है यार, पहले क्वेश्चन के आंसर नहीं, ये नहीं है ना, कल वाले क्वेश्चन के आंसर चाहिए थे हमें। एक मिनट, हाँ मेरा ऐसे कैसे जाने देंगे तुमको? क्वेश्चन के आंसर तो मैं पूछूंगी। रेडी है ना सब लोग? रेडी हो ना? रेडी हो ना? रेडी हो ना? चलो तो क्विज फटाफट से तीन चार क्वेश्चन पूछूंगी, तीन चार क्वेश्चन का जल्दी जल्दी आंसर देना। क्विज है आपका और आपका question number one. Ready ready? My eyes are like the eagle eyes and it is directly on the chat box. जो भी बच्चा सबसे पहले आंसर देगा, so it it is visible to me. ठीक है, चलिए here comes the first question. Which cells of the crypts of Lieberkühn secretes the antibacterial lysozyme? वैसे वैसे ये आज का हिस्सा है, आज का हिस्सा है ये। चलो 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 शाबाश, कोई बात नहीं, आपने पढ़ा होगा पहले भी ये। क्या बात है। डी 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 ओमिक्रॉन, ए तो एक तो सार्थक पर इधर अपना नाम चेंज कर। ए ओमिक्रॉन बोले मुझे इतना अजीब लगता है। हाँ, या तो ओमिक्रॉन के आगे कुछ और नाम ऐड कर शॉर्ट फॉर्म में। हाँ, राजेश, हिमांशु, श्री श्रीमंत। सो क्या कहते हो आप लोग, क्या कहते हो? D Paneth cells, are you sure about that? Crypts of Lieberkühn, हाँ वही है, बिल्कुल सही जवाब इसका है पैनेथ सेल्स जो बेटा आपके सिक्रीट करते हैं एंटीबैक्टीरियल लाइसोजाइम। आज हमने दिन में भी पढ़ा है ये, बायोटेक में भी हमने पढ़ा है ये। गुड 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 जॉब। इसको डिटेल में हम आज पढ़ेंगे, आज के लेक्चर का पार्ट है। नेक्स्ट है, which hormones stimulate the production of the pancreatic juice and bicarbonate? इनमें से कौन से हार्मोन जो है पेंक्रियाटिक जूस और बाइकार्बोनेट को प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करते हैं? शाबाश शाबाश शाबाश। अच्छा ठीक है, हाँ सोच समझ के आंसर देना, सोच समझ के। शाबाश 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 शाबाश, क्या बात है। B is the correct answer. Cholecystokinin and secretin, इसके बारे में हम लोग पहुंचे नहीं अभी, हाँ पढ़ेंगे लेकिन हाँ देखते हैं तुम्हें पहले से नॉलेज कितना है। Cholecystokinin and secretin is absolutely the correct answer. हाँ, secretin was the first discovered hormone by the way. हाँ, क्वेश्चन थोड़े ज्यादा ही आगे के पूछ लिए हैं ये। One of the constituent of the pancreatic juice that is poured into duodenum in humans is, एक पेंक्रियाटिक जूस का एक ऐसा कंपोनेंट है जो कि ड्यूडेनम में पोर करते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? देखिए जरा। हम्म, पीवाई क्यू ही है सब ये। सी पक्की बात है। अभिषेक कहता है B, mission NEET B. C, अरे मिशन नीट पढ़ना शुरू कर दे बेटा। हम्म, पेंक्रियाटिक जूस बेटा वो करता है आपका ट्रिप्सिनोजन। इसका सही आंसर है ट्रिप्सिनोजन। जिस वर्ड के पीछे भी ओजन लगता है वो हमेशा ही आपका इनएक्टिव एंजाइम होता है, ठीक है। सो ट्रिप्सिनोजन, ओजन है उसके पीछे, ट्रिप्सिन नहीं, ओजन, ओजन लगा हुआ है उसमें, अभी वो इनएक्टिव की, की फॉर्म है, वो एंटेरोकाइनेज उसको एक्टिवेट करेगा, राइट, ठीक है। तो चलिए आगे के काफी आगे के क्वेश्चन पूछ लिए मैंने, तो अभी आज का जो है चैप्टर वो शुरू करते हैं, आज का वो, वो शुरू करते हैं। तो कल हमने बेटा छोड़ा था, मैंने आपको बताया था कि एस एम एस एम के बारे में। Do you remember this? Do you remember this? ठीक है, डू यू रिमेम्बर दिस? चलो फटाफट से यहाँ पे कुछ एक चीजें हैं जो तुमने लिखनी है, मैंने तुमको पहले भी बताई थी ये चीजें और मैं अब दोबारा बता रही हूँ। एस एम एस एम है ना, तो एस जो है बेटा आपका सिरोसा के लिए था, फिर देन मस्कुलरिस के लिए एम था, फिर सब म्यूकोजा के लिए एस था, एंड उसके बाद म्यूकोजा के लिए भी एम था, एस एम एस एम, ठीक है बेटा। अच्छा, अब इसमें बेटा एक बात बोली गई है दैट आपके जो ब्रनर्स ग्लैंड है, ब्रनर्स ग्लैंड बेटा आपके पास दो ऑप्शन है, आपके पास दो ऑप्शन है, option number A sub mucosa, option number B है म्यूकोजा। ब्रनर्स ग्लैंड आपको कहाँ मिलते हैं, कौन बताएगा मुझे? ब्रनर्स ग्लैंड कहाँ मिलते हैं जरा बताना। Where would you find the Brunner gland, the mucosa or the submucosa, the A part or the B part? Come on. Shabash, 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 go on. And the correct answer is, correct answer is submucosa. Are you sure about that? सब, हाँ, सब लोग श्योर हैं इसमें? सब लोग श्योर हैं? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। So the correct answer to this question is submucosa. आप देखना आपके मोस्टली जो ग्लैंड्स हैं, जो जीआईटी के ग्लैंड्स हैं आपके, खासकर जो आपके गैस्ट्रिक ग्लैंड्स हैं, बाकी भी आपके जो इंटेस्टिनल ग्लैंड्स हैं, सब के सब बेटा आपके म्यूकोजल ग्लैंड्स हैं, एक्सेप्ट फॉर वन ग्लैंड। और यही क्वेश्चन पेपर में आता है, एक्सेप्ट फॉर वन ग्लैंड जिसका नाम है बेटा सब म्यूकोजल ग्लैंड्स में आपके ब्रनर्स ग्लैंड। कौन से ग्लैंड्स हैं? ब्रनर्स ग्लैंड। तो ये चीज आप यहाँ पे जरूर लिख लेना, ठीक है। डन है, डन है बिल्कुल। ब्रनर्स ग्लैंड कहाँ होगा बेटा? ड्यूडेनम में होगा, ड्यूडेनम में होगा। आप बिल्कुल सही बोल रहे हो, एक बच्चे ने लिखा है यहाँ पे चैट बॉक्स में, ठीक है बेटा। डन, डन हो गया। ब्रनर्स ग्लैंड याद रखना इस चीज को। हाँ वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं, इसमें बाद में आएंगे, पहले हम लोग यहाँ पे चलते हैं। आ, इसका वो वाला पार्ट तो चला ही गया यार, रिटर्न वाला पार्ट तो कल वाली इसमें था। हम्म, एक मिनट, खुली पड़ी है कल वाली भी। उसमें ना एक एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट जो है वो चला गया, एक मिनट हाँ, वो इसमें ज़रूर आपको करना था, जस्ट अ मोमेंट। हाँ ये रहा, हाँ ये रहा। इसमें से ना कुछ एक चीजें जो हैं वो आपको पूछी जा सकती हैं, तो देखना यार इसमें से आप वो चीजें आपको अंडरलाइन करनी है बेटा। तो आप देखें यहाँ पे कि एसएमएस के बारे में आप तो पढ़ चुके, सब mucosa, serosa and mucosa and your muscularis layer, तो उसके बारे में ही बेटा इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब देखिए जरा, serosa is the outer most layer, जो कि हमने पढ़ लिया, आउटर मोस्ट लेयर है, and is made up of a thin mesothelium, ठीक है। आ, किससे बनी होती है? मीजोथीलियम से बनी होती है, epithelium of the visceral organs. समझ में आ गया सबको? ठीक है, तो एक चीज हमने यहाँ से सीख ली। दूसरी बात, with some connective tissues of course, तो ये भी आप कर सकते हो। तो नंबर एक ये आपकी लाइन हो गई। आप इसको साइड में लिख, लिख लीजिए कि सिरोसा जो है वो किस चीज की बनी होती है, मीजोथीलियम की बनी होती है। तो मैं आपकी जगह होती तो मैं यहाँ पे लिख लेती, ठीक है। दूसरा, muscularis is formed by the smooth muscles, ठीक है, usually arranged into inner circular and outer longitudinal. तो मैंने आपको ये भी बताया था I C O L, I C all. तो अगर मैं दूसरे नंबर पे यहाँ पे ये लिख लूं, मस्कुलरिस है, मस्कुलरिस लेयर है एक, और क्यूलरिस, मतलब देख लेना इसका स्पेलिंग देख लेना। तो इसके दो लेयर्स हैं बेटा, I C inner O L, I C all, याद रखने के लिए, इनर सर्कुलर आउटर लॉन्गिट्यूडनल। अच्छा, an oblique muscle layer may also be present in the some region. Okay, ये स्टमक में प्रेजेंट होती है, ये स्टमक में प्रेजेंट होती है, सिर्फ और सिर्फ स्टमक में, बाकी जगह नहीं प्रेजेंट होती। ये जो उन्होंने लाइन ऐड की है ना, ये स्टमक के लिए ऐड की है। The submucosal layer is formed of loose connective tissue containing nerves. देखो एक ये भी चीज है, nerves, blood and lymph vessels. आप मुझे बताओ कि आपने किसी नर्व प्लेक्सस के बारे में सुना है जो कि प्रेजेंट है कहीं पे? आपने किसी नर्व प्लेक्सस के बारे में सुना है जो प्रेजेंट है? हाँ शाबाश। तो सब म्यूकोजल में बेटा आपने देख लिया कि क्या क्या होते हैं। तो मैं आपकी जगह होती तो मैं साइड में इसको लिख लेती कि भाई यहाँ पे ब्लड वेसल्स हैं, नर्व है एंड लिम्फ वेसल्स है and so so and so and so. हाँ done, okay. Now moving on to the another part. अब देखो duodenum glands are also present in submucosa. तो आपको पता होना चाहिए बेटा कौन से ग्लैंड्स की बात कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए बेटा ब्रनर्स ग्लैंड। क्या लिख लीजिए आप? आप यहाँ पे लिख लीजिए ब्रनर्स ग्लैंड। लिख लिया आपने? हाँ जी, मीजनर्स, हाँ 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 हाँ, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, हाँ वेरी गुड। सो आपके दो नर्व प्लेक्सस होते हैं, एक है आपका ऑर्बेक्स और एक होता है बेटा आपका मीजनर्स प्लेक्सस, ठीक है। हाँ, ऑर्बेक्स प्लेक्सस होता है आपका मस्कुलरिस में, और जो आपका मीजनर प्लेक्सस होता है वो होता है बेटा आपका सब म्यूकोजा में, ठीक है। प्लेक्सस कुछ नहीं है, plexus is a bunch of nerves. क्या है बेटा? बंच ऑफ नर्व्स है, राइट। सबको समझ में आ गया? डन, चलो वेरी गुड। आगे चलते हैं। The inner most layer lining of the lumen is alimentary canal is the mucosa.
जितने भी आपके ग्लैंड्स हैं, खास करके गैस्ट्रिक ग्लैंड्स हो गए, आपके इंटेस्टिनल ग्लैंड्स हो गए, वो सारे के सारे बेटा आपके म्यूकोजा में प्रेजेंट हो गए। डन है, डन हो गया। तो आप, अगर मैं आपकी जगह होती तो मैं यहाँ पे लिख लेती कि भाई म्यूकोजा में आपके सारे जो ग्लैंड्स हैं वो प्रेजेंट होंगे। ऑल्सो अगर म्यूकोजा में फोल्ड्स हो जाएं अगर इंटेस्टाइन में, तो उसको क्या कहते हैं भाई हम लोग, बताना जरा। अगर इंटेस्टाइन में म्यूकोजा में फोल्ड्स हो जाएं तो क्या कहते हैं? हाँ, टाइम आउट कर दिया तुझे सार्थक। अच्छा हाँ, हम्म हम्म, क्या कहते हैं उसको? म्यूकोजा में अगर फोल्ड्स हो जाएं तो उसको क्या कहते हैं? शाबाश वैष्णवी, बहुत बढ़िया। नवनीत, यस, उसको कहते हैं हम लोग विलाई। वेरी गुड, शाबाश, विलाई। और अगर म्यूकोजा में स्टमक में फोल्ड हो जाए तो उसको क्या कहते हैं? स्टमक में अगर फोल्ड हो जाए तो उसको क्या कहते हैं? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आलिया कहती है मैम रूगे कहते हैं। सार्थक भी कहते हैं मैम रूगे कहते हैं। देख सार्थक तेरा कितना अच्छा नाम लग रहा है बेटा, अगर तू यहाँ पे लिख रहा है तो वेरी गुड। रूगे, हाँ, स्टमक में क्या हो जाते हैं ये? रूगे हो जाते हैं, ठीक है। तो यहां से दो चीज हमने निकाल ली, एक हमने निकाली है विलाई और एक हमने निकाल ली है रूगे। समझ आ गया सबको? तो यहां से दो चीजें हमारी निकल गई और म्यूकोजल फोल्ड्स होते हैं वो कौन से होते हैं? म्यूकोजल फोल्ड्स होते हैं, राइट, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। हम्म, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे देखो विलाई के बारे में लिखा हुआ है, स्मॉल इंटेस्टाइन में है। फोल्ड्स, रूगे जो है वो आपके स्टमक में होते हैं। कौन से होते हैं? आपके म्यूकोजल फोल्ड्स होते हैं। ये आपने ध्यान रखना है इस चीज का। I think we are done for this page. आगे चले, वो कहाँ गया भाई? हम्म, ठीक है। हाँ, एक और चीज है बेटा, अब यहाँ पे एक और चीज उन्होंने बोली है, आ, विलाई के बारे में तो हमने आ, कर लिया। Modifications increase in the surface area enormously. आपको पता है जब भी कोई मॉडिफिकेशन होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, वो सरफेस एरिया को इंक्रीज ही करती है, ठीक है। यहां पे जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको आने वाला है वो आने वाला है क्रिप्ट्स ऑफ लीवर क्यून या लीवर कुहान, कुछ भी बोल लो तुम, इस पे आपको क्वेश्चन रिपीटेडली पूछेंगे। हाँ, आपको पता है ना, ऐसे करके अगर विलाई है तो ऐसे करके क्रिप्ट होता है नीचे, विलाई क्रिप्ट, विलाई क्रिप्ट, तो ये नीचे वाले आपके क्रिप्ट्स हैं, ऐसे करके आपकी वो भी बनी है यहाँ पे क्रिप्ट, ठीक है। तो जहां जहां विलाई होगा साथ साथ में आपका क्रिप्ट भी होगा। इन क्रिप्ट्स में बेटा कुछ तरह के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, इनको बेटा हम क्या कहते हैं बताओ, कौन मेरा इंटेलिजेंट बच्चा मुझे बताएगा? क्रिप्ट्स ऑफ लीवर क्यून जो है यहाँ पे यही लिखा है इन्होंने, mucosa also form the glands in the stomach, gastric glands, हमें पता है। Crypts in between the bases of the villi of the intestines को क्या कहते हैं हम लोग? शाबाश शाबाश शाबाश, उन सेल्स को क्या कहते हैं हम लोग? नवनीत कौर नवी के लिए तालियां हो जाएं भाई, डॉक्टर शुभम के बादल के लिए भी तालियां हो जाएं, वेरी गुड। इनको बेटा हम लोग कहते हैं पैनेथ सेल्स। इनको बेटा हम लोग क्या कहते हैं? पैनेथ सेल्स। तो सेल्स जो आपके इसमें मिलते हैं इनको हम कहते हैं पैनेथ सेल्स। अभी अभी हमने क्वेश्चन सॉल्व किया इस पे। और Paneth cells are responsible for the secretion of, Paneth cell किसके सिक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? Paneth cells are responsible for the secretion of, of, क्या बात है, वेरी गुड, शाबाश अलीबा, सार्थक, खुशी, खुशी आगे बढ़ना बेटा, पैनेथ से आगे बढ़, Vaishnavi, Deepali, very good. Lysozymes कहते हैं हम इसको, लाइजोजाइम कहते हैं, ठीक है। लाइजोजाइम आर एंटीबैक्टीरियल। तुम्हें पता है इसको एंटीबैक्टीरियल क्यों बोलते हैं? Because it cuts the cell wall of the bacteria. ये बैक्टीरिया की सेल वॉल को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। समझ आ गया सबको? तो ये हमारा पैराग्राफ यहाँ पे सेटल है, यहाँ पे कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है बिकॉज ये हमने सेटल कर लिया, यहाँ पे डन हो गया, ठीक है, ठीक है। अच्छा, कौन मेरा इंटेलिजेंट बच्चा है जो मुझे ये बताएगा क्रिप्ट्स ऑफ लीवर क्यून या लीवर कुहान में पैनेथ सेल के अलावा एक और सेल भी होते हैं, क्या कहते हैं उसको? शाबाश शाबाश शाबाश, हाँ हाँ, क्रिप्ट्स ऑफ लीवर क्यून में या लीवर कुहान में पैनेथ सेल के अलावा एक और टाइप ऑफ सेल्स भी होते हैं। हाँ हाँ, शाबाश शाबाश शाबाश, हम्म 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 हम्म, नहीं, अरे अर्जेंटेफिन सेल्स होते हैं इसमें, अर्जेंटेफिन सेल्स भी होते हैं इसमें। Yes yes yes, argentaffin cells का काम होता है हार्मोन सिक्रीट करना, अर्जेंटेफिन सेल्स होते हैं बेटा इसमें। और कुछ जो मेरे प्यारे बच्चे पेयर पैचेस लिख रहे हैं, चलो अगर तुमने छेड़ा है तो पेयर पैचेस भी कर लेते हैं। What it is, what what all is Peyer patches, ये आपके क्रिप्ट्स हैं, ये आप सामने देख सकते हैं। What are Peyer patches, Peyer patches क्या होते हैं और ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? हाँ, पेयर पैचेस बेटा कौन से पार्ट में प्रेजेंट होते हैं गट के? Where does the Peyer patches are located? They are the secondary lymphoid organs. बहुत बढ़िया अनुष्का, शाबाश। सेकेंडरी, अरे मैं बोली प्रेजेंट कहाँ होते हैं? स्मॉल इंटेस्टाइन, तो बच्चों वाला आंसर हो गया, दसवीं क्लास के बच्चे का आंसर है ये। बनो नीट वाला बच्चा बनो। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट्स हैं, कौन से पार्ट में पेयर पैचेस होते हैं? सबको पता है सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन, बिकॉज हमने ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस पढ़ लिया है। वेरी गुड, शाबाश सत्य प्रकाश, खुशी, अनुष्का, अभिषेक, सार्थक, वेरी गुड, दीपाली। कहाँ पे? इलियम में प्रेजेंट होते हैं, राइट, इलियम में। नोट कर लो इसको, तुम्हारा तुम्हारा पेपर में आने वाला क्वेश्चन है ये, नोट कर लो इसको, हाँ ठीक है, हाँ। सो ऐसा इलियम में प्रेजेंट होते हैं ये, समझ आ गया सबको? डन। हाँ ये सबको पता होना चाहिए। हाँ ये क्वेश्चन जो है बहुत कम बच्चों को पता होता है इसका आंसर, हालांकि बहुत आसान क्वेश्चन है ये। चलिए बेटा अब आते हैं हमारे।
नेक्स्ट पार्ट पे that is your digestive glands. अभी हमने एलिमेंट्री कैनाल के बारे में पढ़ लिया, अब डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में पढ़ते हैं। एक्सेसरीज, हाँ एक्सेसरीज, एक्सेसरीज क्या, चूड़ी है ना, ये झुमके, एक्सेसरी ग्लैंड्स। अच्छा, by the way I did I skipped one question, what is lacteal transports? Lacteal <coughs> is a lymphatic vessel. Lacteal क्या ट्रांसपोर्ट करती है? हम्म, शाबाश शाबाश शाबाश। What does lact, हाँ शाबाश, वेरी गुड। हाँ क्या ट्रांसपोर्ट करती है? हाँ फैट्स, काइलोमाइक्रोन्स, काइलोमाइक्रोन्स। हाँ आपका जो लैक्टियल है that is a lymphatic vessel, बड़ी होती है वो साइज में और वो फैट्स को ट्रांसफर करती है। तुम्हें पता है वैसे कि लैक्टियल को ही आ, उसमें फैट क्यों ट्रांसफर होता है, मतलब क्यों ट्रांसपोर्ट करती है फैट, वो पता है किसी को? हाँ या ना में जवाब दे देना। हम्म हाँ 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 हाँ। Ma'am is NCERT full sufficient for NEET? Hundred percent yes. You can get a government college if you just uh, read NCERT. Of course you need to know the decoding also. आप अगर एनसीईआरटी आपको एक एक लाइन टू लाइन आती है, मैं लिख के तुम्हें देती हूँ कि तुम्हें अच्छा मेडिकल कॉलेज मिलेगा, वो भी गवर्नमेंट, वो भी दिल्ली के अंदर। हाँ, वन लेयर इज एब्सेंट। हाँ, बेसमेंट मेम्ब्रेन नहीं होती है उसमें। क्या बात है, सार्थक तो पूरी बुक खा गया है। सार्थक बेटा कैसे खाई थी आपने बुक? हाँ फाड़ के खाई थी पेज बाय पेज, या ऐसे ही निकल ली थी पूरी? <laughs> ये लड़का पूरी बुक खा गया है, इसके पास हर एक चीज का आंसर होता है। हम्म <laughs> बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है लैक्टियल की, तो इसलिए वो जो है लिपिड्स थोड़े बड़े होते हैं साइज में, तो उसमें इन्वॉल्व इसमें होते हैं। <laughs> हाँ <laughs> पानी में मिला के पिया था। हाँ ऐसे मतलब बच्चे वैसा ही कर लेंगे यहाँ पे। बहुत मजाक कर रही हैं, मुझे पता तुम लोग इतने पागल थोड़ी हो। हाँ मैंने जूस बना के पिया उसने, <laughs> पी गया वो पूरी बुक। कहाँ गया, पूरा मान गया क्या? घर से लाएंगे क्या निकाल के अब तुझे? हाँ घर से लाएंगे निकाल के तुझे? पता है मैं तो कहाँ रहता है। <laughs> चलो भाई शर्मा गया यार, वैसे मत बोलो यार, बहुत बदतमीज हो यार तुम, कुछ भी बोलते हो उसको। हाँ ऐसे मत बोलो यार। आओ यार। अच्छा ठीक है ना, दिल पे भी ले लेते हो ना बातें तुम, तो देखना पड़ता है, चेक करना पड़ता है थोड़ा सा। अच्छा ठीक है भाई, चलिए शुरू करते हैं। The next is your salivary glands. हाँ salivary glands, the liver and pancreas. भाई आपके जो ये झुमके और चूड़ी जो हैं आपके डाइजेस्टिव सिस्टम की, दैट इज योर लिवर। हाँ It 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 is like that. हाँ, कैसा तो लिवर इस तरफ, हाँ राइट साइड में ऊपर, पैंक्रियाज लेफ्ट साइड में नीचे, पेट के नीचे, ठीक है, and salivary glands, salivary glands, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, चलो चलो। तो बेटा ये ना पार्ट जो है हम लोग कल ही कर चुके हैं, इफ यू रिमेम्बर, अगर आपको याद हो तो हम सलाइवरी ग्लैंड्स के बारे में पढ़ चुके हैं कि सलाइवरी ग्लैंड्स बेटा होते हैं तीन पेयर। सलाइवरी ग्लैंड्स के बेटा कितने पेयर्स होते हैं? तीन पेयर। क्वेश्चन, अगर तीन पेयर्स ह्यूमंस में होते हैं, आप कॉकरोच की भी मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी पढ़ते हो, what do you think cockroach में कितने पेयर ऑफ ग्लैंड्स होते हैं सलाइवरी? हाँ हाँ, कॉकरोच में कितने पेयर ऑफ ग्लैंड्स होते हैं सलाइवरी? वहां भी तीन होते हैं कि दो होते हैं कि क्या होते हैं? एक होता है, एक, वन पेयर ऑफ ग्लैंड होता है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपको कंपैरिजन में, हाँ ठीक है। चलो तो बेटा तीन पेयर है, मैं आपको पहले ही बता चुकी बता चुकी हूँ। एक को चीक ग्लैंड्स कहते हैं, ये वाले ग्लैंड आपके जो गाल के पास में प्रेजेंट है ना, चीक है ना, तो यहाँ पे जो ग्लैंड प्रेजेंट है आपके आउटसाइड द बकल कैविटी, हाँ यहाँ पे लिखा है पैरोटिड ग्लैंड, लिखा होगा लिखा होगा, हाँ यहाँ पे parotid gland, the cheek gland, हाँ यहाँ पे प्रेजेंट होता है दो, द सब मैक्सिलरी और सब मैंडिबुलर ग्लैंड, एक एक ही बात है, lower jaw and the sublingual below the tongue. These glands situates, uh, situated just outside the buccal cavity. आपको अगर ये लाइन बहुत ही अगर ऐसे हल्की फुल्की महसूस हो रही है तो कृपया इसको हल्के फुल्के में ना ले, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। कहता है ये जो सलाइवरी ग्लैंड्स है ना एक्चुअल में बकल कैविटी के बाहर प्रेजेंट है, इसके सिक्रीशन डक्ट्स के थ्रू होते हुए जो है आपकी बकल कैविटी में आती है। Did you get that? हम्म, समझ आया सबको? ठीक है चलो, तो ये हो गया। Now liver is the largest gland of the body, liver is the largest gland of the body. I liver is endocrine और exocrine gland? Liver is endocrine और exocrine gland? Please be smart, be very very smart. हाँ, लिवर इज एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड? हाँ, डंडा लाओ ये, ए सार्थक मैं तेरा थप्पड़ मारूंगी तेरे को। तो जिन भी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों ने, स्वास्तिका ने लिखा है एक्सो, ज्योतिका ने लिखा है एक्सो, दीपाली ने लिखा है एंडो, गरिमा ने लिखा है एक्सो मे बी। हम्म, अच्छा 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 ठीक है। तो इन नालायकों को पड़ेगा चांटा एक मुंह पे खींच के, हैं? डंडा लाओ भाई। जो लोग लिख रहे हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स, अबे the exocrine is the correct answer. अबे मूर्ख बच्चों, तुम ऐसे ऐसी चीज लिखते हो मुझे मिनी हार्ट अटैक आ जाता है यहाँ पे, पता है तुम्हें। Liver is exocrine gland purely, purely, it is not even mixture. अबे बहुत गुस्सा आ रहा है मुझे इस वक्त, बहुत गुस्सा आ रहा है, बताती हूँ क्यों। आइए आइए जरा देखें, आओ बताती हूँ क्यों, आओ आओ जरा देखें, इसको तो हम बाद में पढ़ेंगे, तुम देखो इसको ना। क्या आप इस पिक्चर को देख पा रहे हैं? क्या इस पिक्चर को देख पा रहे हैं आप? हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। आपको पता है ये आपका लिवर है, है ना, ducts from liver, can you see that what is written here, ducts from liver. हाँ हाँ ठीक है। Then gall bladder, duct from gall bladder, can you see that duct? Now tell me where there are ducts present, they are exocrine gland or endocrine gland? Tell me. हाँ बताइए, मास आंसर आना चाहिए यहाँ पे। सिस्टिक डक्ट, हाँ वहां व्हाटएवर ब्ला ब्ला ब्ला। अगर जहां कहीं भी बेटा डक्ट प्रेजेंट हुई उसको हम एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हो, एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हो। आप कभी भी किसी ने एंडोक्राइन ग्लैंड देखा तो मैं चांटा ऐसा मारूंगी ना मुंह पे, वर्चुअली फील फील हो जाता है। हाँ believe you me, feel feel हो जाता है। Exocrine gland, liver is purely an exocrine gland. Hmm, it is not even partially endocrine. Liver is purely exocrine gland. Why? Because it has the secretion. ये secretion करता है बाइल जूस, तभी तो लिखा liver is the largest gland. अरे भाई कौन सा ग्लैंड? अरे भाई एंडोक्राइन ग्लैंड कौन सा है लार्जेस्ट, है ना? चलो इससे पहले मुझे यही बता दो, the largest endocrine gland is dash. Come on, largest endocrine gland is dash. Come on, come on, come on, tell me. Largest endocrine gland is dash. शाबाश, इश्क, या इसका इसका प्राइस तो वैष्णवी को जाएगा। वेरी गुड, शाबाश। हाँ, the correct answer is thyroid. Hmm, thyroid is the largest endocrine gland. Liver is the largest exocrine gland. और छोड़ो तुम, liver itself is the largest because thyroid तो एनीवे लिवर के कंपैरिजन में बहुत ही छोटा ग्लैंड है। तो liver is the largest gland of the body. कौन सा? एक्सोक्राइन। लुक एट दैट, दो डक्ट्स हैं उसकी, बिकॉज मेजरली लिवर के दो लोब होते हैं बेटा, एक होता है लेफ्ट लोब, एक होता है राइट लोब। लेफ्ट लोब और राइट लोब से आने वाली दोनों डक्ट्स निकलती हैं अपने साथ क्या लेके? बाइल जूस लेके, जो कि आपके आता है यहां पे और चला जाता है गॉल ब्लैडर में। गॉल ब्लैडर में खाली जाके स्टोर होता है। अरे अच्छा, गॉल ब्लैडर की डक्ट को क्या कहते हैं? लिखा है आपके सामने यहाँ पे? नहीं लिखा है, नहीं लिखा है। चलो मुझे इसका नाम बताओ, duct of the gall bladder, duct from the gall bladder, इसका दूसरा नाम क्या होता है? शाबाश शाबाश शाबाश, जल्दी बताओ।
वेरी गुड, हाँ शाबाश अनुष्का, ममता, वेरी गुड। इसको हम कहते हैं सिस्टिक डक्ट। क्या कहते हैं? तभी, तभी तो कॉल इज सिस्टोकाइनिन, दैट मीन्स वो बाइल जूस को गॉल ब्लैडर से भी निकल, निकलवाने में हेल्प करता है। You getting my point? Cystic duct, इसको हम क्या कहते हैं? सिस्टिक डक्ट कहते हैं। तो वेर एवर, अरे repeatedly duct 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 word use हो रहा है, हाँ? डंडा लाओ यार, हाँ पिटाई होगी इन सबकी, बेवकूफ बच्चे। नहीं वो नहीं, जो जिन्होंने सही आंसर दिया ना वो नहीं, वो बहुत प्यारे बच्चे हैं, लेकिन जो नलायकों ने गलत आंसर दिया था उनके लिए। एनीवेज, तो यहाँ से बेटा सिस्टिक डक्ट, ये दोनों डक्ट मिलती हैं और यहाँ पे पेंक्रियाटिक डक्ट भी आके मिल रही है और साथ मिलके यहाँ पे हिपैटोपेंक्रियाटिक डक्ट बना देते हैं। हैं, सिस्टिक डक्ट नहीं। <laughs> अच्छा चलो next question. I, I am sure that you know the answer, है ना? Everybody of you know the answer this question. What are pancreas? Pancreas is another accessory gland, है ना? एनसीईआरटी हाईलाइट करने से पहले एनसी बेसिक्स तो क्लियर करो अपने। Pancreas is an endocrine gland और एक्सोक्राइन ग्लैंड। शाबाश, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे पता तुम सब सही दोगे। हाँ शाबाश शाबाश। जो टफ क्वेश्चन होता है ना उसका आंसर में आता है, जो आसान क्वेश्चन होता है उसका आंसर नहीं आता होता हमें कभी भी। हाँ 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 शाबाश। इसमें देखो, इसमें मास आंसर है तुम्हारा, बिकॉज एवरीबॉडी नोज आंसर। हाँ व्हाट मैम, पैंक्रियाज में ना आपको पता है दो पार्ट्स होते हैं। व्हाट, एक एक्सोक्राइन एक endocrine. That is why pancreas is a heterocrine gland और अ मिक्सोक्राइन ग्लैंड। हम जो डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ते हैं ये एक्सोक्राइन पढ़ते हैं या एंडोक्राइन पढ़ते हैं? हम जो डाइजेस्टिव सिस्टम में इसका पार्ट पढ़ते हैं वो एक्सोक्राइन पार्ट पढ़ते हैं कि एंडोक्राइन पार्ट पढ़ते हैं पैंक्रियाज का? चलो शाबाश शाबाश, मास आंसर होना चाहिए इसका। हाँ बोथ नहीं पढ़ते हैं, मैं मारूंगी। डाइजेस्टिव जूसेस के लिए एंडो होता है या एक्सो पार्ट होता है पैंक्रियाज का? हम्म क्या होता है? हाँ शाबाश। हाँ मेजरली बच्चों ने क्या लिखा हुआ है? एक्सो लिखा हुआ है and they are right, exocrine part. अरे पैंक्रियाटिक डक्ट की बात कर रहे हैं हम, हम लोग। पैंक्रियाटिक जब डक्ट बोल दिया और हिपैटोपेंक्रियाटिक डक्ट बोला, it is clearly indicating that we are talking about the exocrine part. हाँ एक्सोक्राइन पार्ट। अच्छा चलो यहाँ पे लिख के बता दो एक्सोक्राइन पार्ट को क्या बोलते हैं पैंक्रियाज के? What do we call exocrine part of the pancreas? शाबाश। हम्म, एक्सोक्राइन पार्ट का मैम बार बार टाइम आउट दे रहे हैं, तुम प-, क्या टाइप क्या कर रहे हो, तुम टाइप कर रहे हो क्या उल्टा सीधा? एसिनाई, हाँ एसिनर, एसिनर और एसिनाई बोलते हैं इसको, राइट। हाँ एसिनाई या एसिनर बोलते हैं। चलो शाबाश, चलो अभी तुम्हारे बेसिक्स क्लियर हो गए, भगवान का लाख लाख शुक्र है भगवान। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अभी आपको पता लग चुका है कि अगर यहाँ पे लिखा है liver is the largest gland of the body, तो बेटा ये कौन सा ग्लैंड होगा? ये होगा बेटा आपका एक्सोक्राइन ग्लैंड होगा। अब आपको सारे रीजंस पता है कि क्यों होगा, ठीक है। बाकी इसकी लोकेशन लिखी है वो तुम पढ़ लेना कि क्या क्या है। एब्डोमिनल कैविटी में below the diaphragm has the two lobes, right and left lobe, ठीक है। तो इसके दो लोब्स होते हैं, right and left, please write that, वो लिख लेना तुम, राइट एंड लेफ्ट, ठीक है। नेक्स्ट जो लाइन लिखी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हिपैटिक लॉब्यूल्स, है ना। Hepatic lobules are the structural and the functional unit of liver containing hepatic cells. <coughs> Please note that, ठीक है। इसको तुम साइड में लिख भी सकते हो, हिपैटिक लॉब्यूल्स, इसको निकाल के लिखो। हर बार बुक पढ़ने की हिम्मत थोड़ी होती है, हर बार तुम्हारा दिमाग इतना शांत थोड़ी होता है कि तुम बुक के पेज को, पन्ने को लेके बैठोगे और तुम्हारा मन लग जाएगा। पता है ना सबको, ये तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, चाहे तुम कितना ही बढ़िया तुम्हारा फोकस हो, और हमें पता ही है हमारा फोकस कितना बढ़िया है, है ना, किसी का भी नहीं होता इतना। तो इसलिए इसको साइड में लिखा के लिख लो, क्या है ये, structural and functional unit of life, life नहीं सॉरी लिवर, मैं भी पगला गई हूँ, कुछ भी बोल रही हूँ, ठीक है, डन हो गया। अब इन हिपैटिक लोब्यूल्स के बीच में बेटा आपके होंगे हिपैटोसाइट्स, हिपैटोसाइट्स होंगे, और हिपैटोसाइट्स क्या बनाएंगे बेटा, हमारा बनाएंगे बाइल जूस बनाएंगे। क्या बनाएंगे? हिपैटोसाइट्स बनाएंगे बाइल जूस। ये लिखा भी होगा यहाँ पे, हाँ, फंक्शनल यूनिट ऑफ लीवर, ठीक है, हाँ लिखा है यहाँ पे, arrange in the form of cords. Cords मतलब होता है एक दूसरे के ऊपर अरेंज होता है, राइट। अच्छा, each lobule is covered by thin connective tissue sheath called as Glisson's capsule. तो मान लीजिए कि हिपैटिक लोब्यूल ऐसे है, तो इसके ऊपर बेटा एक थिन जो है शीट लगी होगी, जिसको हम क्या बोलेंगे, ग्लिसन्स कैप्सूल बोलेंगे। तो आपको पता होना चाहिए hepatocyte, hepatic lobules, Glisson capsules, ये तीनों के तीनों जो है आपके लिवर का पार्ट है। इनफैक्ट एक और चीज ऐड है इसमें, कौन से cells, dash cells, can you name that cells, कौन से सेल्स हैं ऐसे जो इसका पार्ट है? शाबाश, हाँ हाँ, what are, एक, एक ऐसी चीज है जो इसका पार्ट है, साइनोसॉइड नहीं, वेरी गुड नवनीत कौर, नवनीत कौर के लिए तालियां हो जाए भाई। नवनीत कौर, वैष्णवी, अरे कपर सेल्स नहीं, कफर सेल्स, कफर <clears throat> कफर सेल्स होते हैं। Kupffer cells are phagocytic, they are also the part of the liver only. हाँ, वो फैगोसिटिक होते हैं। Kupffer cells, K U P double F E R. Anyways, the bile secreted by the hepatic cells passes through the hepatic ducts. आपने पढ़ी है राइट एंड लेफ्ट डक्ट जो होती है, ठीक है, and stored and concentrated in the thin muscular sac called the gall bladder. तो बेटा आपको कभी-कभी ये क्वेश्चन भी पूछा है कि गॉल ब्लैडर का काम क्या है, तो एक तो बाइल जूस को स्टोर करना, अरे दूसरा कंसंट्रेट करना भी, कंसंट्रेट करना भी है ना। तो storing and concentrating the bile is the two functions, are the two functions of the gall bladder. Please write that also. Duct of the gall bladder, देखो यहाँ पे सिस्टिक डक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, पिक्चर में नहीं लिखा है लेकिन यहाँ पे लिखा है, तो प्लीज इसको कर देना है ना। उसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉमन बाइल डक्ट कहते हैं। तो तुम्हारी जगह अगर मैं होती तो मैं यहाँ पे लिख लेती इसको, ठीक है, क्या लिख लेती मैं बताती हूँ। Cystic duct, cystic duct plus cystic duct plus the common hepatic duct, है ना, uh, और hepatic ducts, common hepatic ducts, hepatic ducts आपको पता है कहां कहां से आई हैं, आपके राइट एंड लेफ्ट लोब से आई हैं लिवर के, ठीक है ना, लोब ऑफ लिवर। इसको हम मिला के बेटा क्या कहते हैं, इसको हम मिला के कहते हैं कॉमन बाइल डक्ट। तो मैं होती तो मैं लिख लेती यहाँ पे कॉमन बाइल डक्ट, और इनफैक्ट इसको यहां क्यों छोड़ती, कॉमन बाइल डक्ट जब पहुंचती है और मिलती है पैंक्रियाटिक डक्ट से, ठीक है, तो इसको बेटा ये क्या बन जाती है, ये बन जाती है आपकी हिपेटोपेंक्रियाटिक डक्ट। तो इसको हम पूरा ऐसे लिख लेती है यहाँ पे, had I been at your place I would have written like this, ठीक है, राइट। और यहाँ पे लिखा हुआ है hepatic duct from the liver forms a common bile duct, the bile duct and the pancreatic duct opens together into the duodenum, the common hepatic pancreatic duct, which is guarded by the sphincter of Oddi. ये सबसे most frequently, I think one of the most favorite question of the examiner, sphincter of Oddi, one of the most important, most frequently asked paper. I think ये last year भी आया था पेपर में, मुझे लगता है जहां तक है, sphincter of Oddi, one of the favorite question of the examiner so far, one of the favorite question of the examiner so far, right? Done हो गया। हाँ, और स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, ओए ओडाई ऑफ स्फिंक्टर कौन लिख रहा है? ओडाई ऑफ स्फिंक्टर तुमने कहाँ पढ़ लिया? अरे नहीं रे, हम्म, ठीक है। तो ये तो हो गया बेटा आपका लिवर के बारे में, और यहाँ पे हमने इसके बारे में देख भी लिया है, मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ इसको आपके बारे में। अब चलते हैं बेटा आपके पेंक्रियास की तरफ। हाँ, तो पेंक्रियास में आपको पता भी होगा सबको, और यहाँ पे लिखा भी हुआ है, pancreas is a compound both exocrine and endocrine glands, ठीक है।
हाँ ये बाकी वो लिखा हुआ है, the exocrine portion secretes the alkaline pancreatic juice containing the enzymes and the endocrine portion secretes the hormone insulin and glucagon. अब एनसीईआरटी तो इतना बोल के आगे निकल ली, ठीक है। अब तुम देखो कि अब तुम्हारा इतने से तो काम चलेगा नहीं, तो तुम इसलिए क्या करोगे, यहाँ पे पैंक्रियास एक छोटा सा फ्लो चार्ट बनाओगे। पैंक्रियास दो पार्ट्स हैं, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन, ठीक है, ध्यान देना। एक्सोक्राइन को क्या कहते हैं भाई, अभी अभी तुमने बताया था मुझे, क्या कहते हैं बेटा एक्सोक्राइन को कौन सा पार्ट कहते हैं? हम कहते हैं इसको एसिनर पार्ट, एसिनर पार्ट कहते हैं, ठीक है। एंडोक्राइन को कौन सा पार्ट कहते हैं बेटा हम लोग? आइलेट ऑफ लैंगरहैंस कहते हैं, आइलेट ऑफ लैंगरहैंस कहते हैं, ठीक है। तो आइलेट ऑफ लैंगरहैंस जो है बेटा आपके दो हार्मोन सिक्रीट करता है, जिसके नाम यहाँ पे जो है वो लिखे हुए हैं। इनफैक्ट तीन हार्मोन सिक्रीट करता है, बट खाली दो के नाम लिखे हुए हैं, insulin and glucagon. Acinar part जो है बेटा आपका डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट करेगा, डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट करेगा, राइट। सबको समझ में आ गया? हाँ, अल्फा बीटा डेल्टा सेल्स होंगे इसके बीच में, तो that would be it. हाँ समझ आया सबको? ये डन डन हो गया, इतना क्लियर है सबको? Very good. एक और क्वेश्चन पूछना था मुझे तुमसे। अरे एक बात बताओ, ये जो पेंक्रियाटिक जूस होता है इसको कंप्लीट जूस कहते हैं, ऐसा क्यों है? पेंक्रियाटिक जूस को हम लोग कंप्लीट जूस कहते हैं, ऐसा क्यों है बताओ तो? पेंक्रियाटिक जूस को हम लोग कंप्लीट जूस कहते हैं। चलो शाबाश शाबाश शाबाश। Why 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 it is called so, why it is called so? शाबाश। हाँ हम्म, पीएच मेंटेन, अरे पीएच मेंटेन थोड़ी। हम्म हम्म आज का नहीं है ये, आज का है ये, यस्टरडे। हम्म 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 क्वेश्चन सेम ही है। हम्म हाँ जी, प्रेजेंट्स ऑल एंजाइम्स, तो ये कहता है कि जो पेंक्रियाज में है ना बेटा, सारे के सारे एंजाइम जो है वो प्रेजेंट होते हैं आपके बायो मैक्रो मॉलिक्यूल्स को कट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल कार्बोहाइड्रेट्स के लिए अमाइलेज है या अमाइलोप्सिन है। फॉर एग्जाम्पल प्रोटीन्स के लिए तीन है rather, trypsinogen, chymotrypsinogen and procarboxypeptidase.
तो ये तो हो गए दो। तीसरा कौन सा है? प्रोटीन, कार्ब्स, फैट्स। फैट्स के लिए स्टीप्सिन, लाइपेज, ठीक है। न्यूक्लिक एसिड के लिए क्या है? न्यूक्लिक एसिड के लिए क्या है? वेरी गुड, हाँ हाँ हाँ, न्यूक्लिक एसिड के लिए क्या है? न्यूक्लिएजेस है यहाँ पे, राइट। तो सारे के सारे बायोमोलिक्यूल्स को कट करने के लिए बेटा यहाँ पे हमारे पास एंजाइम्स होते हैं, इसलिए बेटा हम इसको क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं complete juice. We call it as complete juice, right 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 right, ठीक है, डन। चलो शाबाश। तो ये है बेटा आपका, आई थिंक क्वेश्चन मुझे लगता है हमारे रिपीट ही हो गए हैं, एंड आई थिंक क्योंकि हमने कल नहीं किए क्वेश्चन, ये हमने कर लिया ना अभी, ये कर लिया हमने, ये भी कर लिया, प्रैक्टिस का पार्ट नहीं है ये, आ, ये भी कर लिया है, ये खाली नहीं किया है, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलो मैं ही पूछ लेती हूँ तुमसे कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन हम, हाँ हाँ चलो ठीक है। मेरे हाथ थक रहे हैं टाइपिंग में, I know, सर्दी हो गई है ना थोड़ी सी, हाँ कोई बात नहीं। तो बेटा आज जो है, आज हमने क्या पढ़ा है? आज हमने पढ़ा है हमारे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में, हमने एक ओवरव्यू लिया किस किस के बारे में, आपके सलाइवरी ग्लैंड्स के बारे में, आपके पेंक्रियास के बारे में और आपके लिवर के बारे में हमने जो है वो एक ओवरव्यू लिया है, राइट। तो एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेती हूँ जो हमने कल किए थे। तो यार मुझे एक बात बताओ, that I need which diagram, चलो ये डायग्राम रख लेते हैं सामने, बट कोई बात नहीं। मुझे बताओ आपका जो है सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, दे आर, चलिए क्वेश्चन पूछते हैं, वैसे मुझे पता है कि तो इसका आंसर भगवान सही आए। सलाइवरी ग्लैंड बेटा एक्सोक्राइन है या एंडोक्राइन है? शाबाश, हाँ हाँ, सलाइवरी ग्लैंड जो है वो एक्सोक्राइन है या एंडोक्राइन है? शाबाश शाबाश शाबाश, very good, go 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 go, thank you भगवान, मेरे बच्चों को सही रास्ता दिखाने के लिए भगवान आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आंसू निकल रहे हैं मेरे। तो बेटा सलाइवरी ग्लैंड्स एक्सोक्राइन ग्लैंड्स हैं, क्यों? जिसने एंडोक्राइन ग्लैंड लिखा है उनके कान के नीचे एक चांटा लगाओ खुद को खींच के एक, हाँ ठीक है, बताती हूँ क्यों, क्यों सुनना भी बेटा। आपका सबसे पहला सलाइवरी ग्लैंड्स है आपका पैरोटिड ग्लैंड। तो बेटा पैरोटिड ग्लैंड की डक्ट को क्या कहते हैं हम? पैरोटिड ग्लैंड की डक्ट को क्या कहते हैं हम, क्या नाम है? शाबाश, जल्दी बताओ। इन्होंने नर्सरी के बच्चों को पढ़ा रहे हैं ना वैसे। डक्ट ऑफ वाटन गलत आंसर है।
वेरी गुड सार्थक, वैष्णवी बहुत बढ़िया, अलीभा। स्टेंसन्स डक्ट, इसको हम क्या कहते हैं? स्टेंसन्स डक्ट कहते हैं, ठीक है। तो पेरोटिड ग्लैंड की बेटा अगर हम डक्ट बोल रहे हैं तो डक्ट में अगर ये सिक्रेशन अपनी पोर कर रहा है, that means it is your exocrine gland. समझ में आया? इनफैक्ट आपको एक बीमारी होती है अगर पेरोटिड ग्लैंड को अगर स्वेलिंग हो जाए तो कौन सी बीमारी होती है जरा बताना, कौन सी बीमारी होती है? If the this swells, the parotid gland swells, ये चीक ग्लैंड्स अगर, वेरी गुड, शाबाश, क्या बात है सार्थक, अलीभा, नवनीत, आशीष, क्या बात है। मम्प्स, मम्स नहीं बेटा, mumps, M U M P S, mumps, mumps होती है, राइट, ठीक है। मम्प्स जो है बीमारी होती है, mumps is a viral disease, paramyxo virus से होती है, पैरामिक्सो वायरस होती है। तो यहाँ पे डॉक्टर पास जाता है, डॉक्टर यहाँ पे वो लगा देता है, वाइट सी वो बैंडेड सी लगा देता है, अगली लुकिंग, मुझे लगी थी बचपन में, मुझे हुआ था तो ऐसा। इसके लिए आपको पता है ना कि वो वैक्सीन भी है, एमएमआर, मम्प्स, मीजल्स और रुबियोला, पता है ना आपको? I am sure आपको पता होगा, एमएमआर वैक्सीन होती है इसके लिए, ठीक है। हाँ मेरे नहीं हुई है, अभी शुक्र मना गरिमा बेटा, हाँ चाहिए नहीं तुझे वो, हाँ ठीक है। तो पेरोटिड ग्लैंड की डक्ट को हम लोग ये कहते हैं। दूसरा सब मैक्सिलरी, सब मैक्सिलरी या सब लिंगुअल की, सॉरी सब मैक्सिलरी ग्लैंड्स की डक्ट को क्या कहते हैं हम? सब मैक्सिलरी ग्लैंड्स की डक्ट को क्या कहते हैं हम? Sub maxillary, sub mandibular. Very good, शाबाश Sakshi, very good. Wharton's duct कहते हैं, क्या कहते हैं? वार्टन्स डक्ट कहते हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वार्टन्स डक्ट कहते हैं, very good, very nice. And the third part, that is the smallest of the glands, the sublingual gland. Sublingual gland की डक्ट को बेटा क्या कहते हैं हम लोग? What do we call sublingual gland की डक्ट को? शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड, शाबाश अनुष्का, मसरत, सिद्धार्थ, वेरी गुड। हाँ, इसको हम कहते हैं डक्ट ऑफ रिविनस, हाँ डक्ट ऑफ रिविनस कहते हैं इसको, द स्मॉलेस्ट, हाँ the smallest of all, so like that. तो बेटा ये all of three of them they are exocrine glands, huh? Because wherever they are putting the ducts, that means it is your exocrine glands. Hmm? ठीक है ना। अच्छा चलो मुझे बताओ, ये स्वेट ग्लैंड्स हैं हमारे या सीबेशियस ग्लैंड्स हैं, ये एक्सोक्राइन ग्लैंड्स हैं या एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं? हाँ हाँ, आपके जो स्वेट ग्लैंड्स हुए और एक्सोक्राइन हैं या एंडोक्राइन है स्वेट ग्लैंड्स जो, हाँ वेरी गुड, हाँ हाँ हम्म, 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 थोड़ा दिमाग लगाओ, वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश।
हाँ हाँ लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद में है। <laughs> I am glad that majority is writing the correct answer. Exocrine gland है, these are the exocrine glands बेटा। अरे आपको स्वेटिंग होती है, है ना, तो सबको अंडर आर्म्स में स्वेटिंग होती है ना, ऐसा तो कोई ऐसा विरला तो नहीं पैदा हुआ जिसको अंडर आर्म्स में स्वेटिंग नहीं होती है, बताओ मुझे यहाँ पे लिख के, ऐसा तो कोई नहीं है, ऐसा है ना, ठीक है। कई लोगों को हाथों में थोड़ी स्वेटिंग होती है, मोस्टली काफ़ी लोगों को होती है, आई थिंक सो। मुझे भी होती थी बट अब मुझे इतनी नहीं होती है, बट होती है, ठीक है। देन दैट मीन्स कि हमारी बॉडी में स्वेट ग्लैंड जो है वो कहीं कहीं पे ज़्यादा हाइपर एक्टिव हैं, ठीक है। माथे पे पसीना पड़ता है जैसे लोगों को, राइट, एग्जाम टाइम में माथे में ना ऐसे झूठ जाट बोल रहे हो तो झूठ पकड़ा तो ठंडे पसीने बढ़ने लग पड़ते हैं। That means at some of the places the sweat glands are very heightened, that means उनकी डक्ट्स वहां पे हैं। अगर तो एंडोक्राइन ग्लैंड होते तो बाहर आता ही नहीं, सबसे पहले तो डक्ट्स है, अदरवाइज हर जगह तुम्हारी ऐसे बाजू से भी वैसे स्वेट यहाँ से टपक रहा होता है वैसे, बट ऐसा तो नहीं होता है। आपके गालों से भी ऐसे टपक रहा होता है यहाँ पे, ऐसा तो नहीं होता है, है ना। कहीं कहीं पे आपको ज़्यादा जो है वो स्वेटिंग होती है। <laughs> लॉजिक लगा के देखा करो यार, लॉजिक लगा के देखा करो तो कर कर पाओगे सारा, है ना। तो खैर ये तो क्वेश्चन अच्छा आसान था। So I hope you had learn well, है ना। आज सबने बेसिक्स ही किए हैं, क्लियर किए हैं। और आज आज मैंने क्या बोला है, आज मैंने रफ हैंड्स, हाँ हाँ स्वेटिंग होती है। मेरा एक भाई है, बुआ का बेटा, तो उसके साथ हुआ था ऐसा। So he had this problem of sweating in hands and he went for air force का इंटरव्यू, एंड एयरफोर्स के इंटरव्यू में सो uh, मेडिकल में इसको इस चीज़ के लिए निकाल दिया था। He was very disheartened. हाँ मतलब फोर्स वालों को नहीं चाहिए ना ये सब। हम्म। ओहो, ये तो हमने किया ही नहीं था। Succus entericus is also called as intestinal juice. अगला क्वेश्चन किया है तुमने? ये तो हमने किया हुआ है, एंटीबैक्टीरियल, ये तो हमने किया है ना अभी, अभी अभी किया है हमने। पैनेट सेल्स है इसमें, बाकी सब सेल्स पता है ना आपको क्या है? अर्जेंटेफिन सेल्स हार्मोन रिलीज करते हैं। जाइमोजन सेल्स क्या करते हैं भाई? जाइमोजन सेल्स क्या करते हैं जरा बता दो जाते जाते। हाँ जाइमोजेंस, हाँ क्या करते हैं जाइमोजेंस में? पी वाई क्यूज के अलावा कुछ करवाऊँ? हाँ मैं अभी अभी बोलती हूँ अभी, है ना, ठीक है। जाइमोजेंस भी हमारे एक सेल्स होते हैं बेटा, हमारे स्टमक में होते हैं बेसिकली, वो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के सेल्स होते हैं। तो they secrete some of the things, हाँ नॉट गॉबलेट सेल्स, हाँ बेवकूफ़ कुछ भी तुम बोलोगे, हाँ पेप्सिनोजेन सिक्रीट करते हैं, राइट। ये हम कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है, ये छोड़ो इसको तुम अभी।
So thank you very much for today and आज के लिए इतना ही, बस इतना ही तुम पढ़ लेना। हम इसको धीरे धीरे लेके चलेंगे एनसीईआरटी हाईलाइट सीरीज को, क्योंकि इसमें आ, आपके बेसिक क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। ये हम काइंड ऑफ एनसीईआरटी डिकोडिंग है, right, so that is that. तो कोई बात नहीं, आज हमने डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के पढ़ा, इसी के ऊपर तुम इसको पढ़ो। मैं कहती हूँ इसको, ये जो हमने आज पढ़ा है दो तीन पैराग्राफ्स ही पढ़े हैं, सोने से पहले एटलीस्ट दो या तीन बार पढ़ लेना इसको, दो या तीन बार पढ़ लेना। मैं तुम्हें कहती हूँ बहुत अच्छा होगा तुम्हारे लिए। और बिल्कुल जब सोने वाले होगे ना उससे पंद्रह बीस मिनट पहले पढ़ना इसको, तुम्हारे दिमाग में थोड़ा इम्बाइब हो जाएगा ये, ठीक है। बहुत ज़रूरी है एनसीईआरटी, खास करके बायोलॉजी में लाइन टू लाइन पढ़ना, ठीक है। तो जाने से पहले बेटा हमारे वेदांतु के वेब प्लेटफॉर्म पे हर मंडे को एक जो नया बैच शुरू हो रहा है, तो उस नए बैच में क्रैश कोर्स आपको दिया जा रहा है, ठीक है। जिस क्रैश कोर्स के लिए आप सालों साल वेट करते हो, तो उसको टाइम पे ज्वाइन भी कर लेना चाहिए बेटा। तो मेरा तो आपको यही सजेशन रहेगा। एंड एक बैच हमारा ऑलरेडी शुरू हो गया, अब अगले मंडे से दूसरा बैच शुरू होने वाला है, तो उसको आप ले सकते हो। और बेटा उसको जो लेने का प्रोसीजर बहुत सिंपल है, ये जो वीडियो चल रही है इसमें ही जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है नीचे, पहला ही जो लिंक दिया है वो क्रैश कोर्स का दिया है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको शायद हो सकता है ट्वेंटी या टेन थाउजेंड का ये दिखाएगा। Apply the coupon code M S NEET और आपको उसमें ऑफ मिल जाएगा, ठीक है बेटा। तो शुरू हो गया है, बहुत सारे बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है, so don't miss out it. अगर आप CBSE के लिए साइड बाय साइड जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं बेटा, तो CBSE Term 2 के लिए हमारा क्रैश कोर्स अगेन लॉन्च हो गया है with the new modified syllabus and the question answers बेटा। तो ये इसके लिए आपको कूपन कोड लगाना पड़ेगा एम एस प्रो, ठीक है। तो ये बेटा इसमें आप, इसमें भी आपको ऑफ मिल जाएगा, you will get it in this much, ठीक है। तो इसका भी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है बेटा। सो ये हमारे बेटा कुछ जो रिजल्ट्स हैं जो लास्ट ईयर हमारे ए आई आर आए हैं वेदांतु की तरफ से, and many selections has been done by Vedantu, ठीक है। सो बेटा ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, इसको भी जरूर ज्वाइन कर लो, इस पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना यार, और शेयर करना चाहते हो तो शेयर भी कर देना। Every day we meet at three P M in the afternoon and seven P M in the evening, ठीक है। So my name is Meenakshi Sharma and I am a master teacher here on Vedantu NEET Made Easy, and goodbye, ठीक है। कल मिलेंगे दोबारा इसी वक्त शाम को सात बजे। चलो बाय बाय।